नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज मैं किसी प्रोडक्ट का प्रमोशन करने वाला नहीं हूं, अपितु मैं आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं Awpl कंपनी में जब आप जुड़ जाते हो, जुड़ने के बाद आपको एक्चुअली करना क्या होता है। मेरे बहुत सारे व्यूअर और सब्सक्राइबर हैं जो जिनका ये क्वेश्चन रहता है, क्यूरी रहता है कि सर आपने अभी तक इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाया कि हम इस कंपनी में जब जुड़ गए हैं तो एक्चुअली हमको करना क्या है। तो जी हाँ दोस्तों, मैं सबसे पहले बता दूं कि Awpl Asclepius wellness private limited company ये आयुर्वेद के फील्ड में काम करती है और आयुर्वेद के प्रोडक्ट को बनाती है। इस कंपनी में समय समय पर टारगेट्स दिए जाते हैं। इस कंपनी में टोटल लेवल 18 है, 1 से 18 तक पहला लेवल जो है वो bronze है। बट मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि मैं इसका जीरो लेवल, जी हाँ जीरो लेवल मतलब कि Fresher लेवल से मैं बताऊंगा कि जब आप इस कंपनी में वर्क स्टार्ट करते हो, मतलब जुड़ जाते हो, जुड़ते हो और जुड़ने के बाद वर्क स्टार्ट करते हो, इन दोनों में बहुत गैप है। मैं इसी चीज़ को डिफाइन आज करने वाला हूं आज के वीडियो में। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। मैं आपका दोस्त अनंत, एक बार फिर से मैं वीडियो में स्वागत करता हूं आपका। और आज का जो टॉपिक है zero to one, zero to work start, इस बीच के गैप को हम लोग समझेंगे आज के वीडियो के माध्यम से। सपोज that दोस्तों, मैं आपको कंपनी में जुड़ने के लिए बोलता हूं और आप इस कंपनी में जुड़ जाते हो, तो उस समय क्या होता है कि आप जीरो लेवल पर रहते हो। जीरो लेवल मतलब है आप Fresher रहते हो। यहाँ मैं क्लियर कर देना चाहूँगा कि इस कंपनी में जुड़ने के लिए आपको कोई रजिस्ट्रेशन फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जब आप बिना रजिस्ट्रेशन फ़ी दिए हुए आप इस कंपनी में जुड़ गए हो, किसी स्पॉन्सर के द्वारा आपको जोड़ा जाता है, स्पॉन्सर आईडी चूँकि लगता है इसमें, आपको जुड़ने के बाद अब आपको करना क्या है ये सबसे बड़ा मुद्दा है, क्योंकि आए दिन नेटवर्क मार्केटिंग का जो फील्ड है बहुत ही ब्रॉड हो चुका है और आए दिन अनगिनत लोग इसमें जुड़ते हैं और सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि अनगिनत लोग इससे निकलते भी हैं, because सब लोग इसमें सफल नहीं कर पाता है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि उनको पता ही नहीं होता है कि एक्चुअली करना क्या है इसके अंदर। तो आज हम इसी को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि एक्चुअली हमको जुड़ने के बाद हमारा फर्स्ट स्टेप क्या है, हमको क्या करना चाहिए कि हम कंपनी के द्वारा समय समय पर दिए गए टारगेट्स, कंपनी के द्वारा बनाए गए जो गोल्स हैं उनको कैसे अचीव करें, इस बात पे आज का वीडियो है। तो दोस्तों, जब आप जुड़ गए हो तो जुड़ने के बाद क्या है कि इसमें बाइनरी सिस्टम है, आपको एक लेफ्ट एक राइट मतलब कि बोनस और इंसेंटिव दो लेग बनते हैं, ठीक है। तो ये लेग तो अभी जब बनेंगे तो बनेंगे, लेकिन सबसे पहले आप जब कंपनी में जुड़ गए हो फ्री ऑफ कॉस्ट, तो सबसे पहले आपका मेन इसमें टारगेट ये होना चाहिए कि इस कंपनी के द्वारा जो भी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, आयुर्वेद के प्रोडक्ट्स हैं Awpl कंपनी के, इसके अलावा होम केयर के भी प्रोडक्ट्स हैं, इसके अंदर एग्रीकल्चर के भी प्रोडक्ट्स हैं। तो जो भी आपको प्रोडक्ट्स का यूज़ है पहले आप उस प्रोडक्ट्स को लीजिए और उसको इस्तेमाल कीजिए। इस्तेमाल करने के बाद देखिए कि यदि रिजल्ट है तो इसमें काम को कंटिन्यू कीजिए और नहीं है तो यहीं से क्विट कर जाइए। तो दोस्तों, जब आपको रिजल्ट इस प्रोडक्ट का मिलता है तो आपको करना क्या है, फर्स्ट काम कि दूसरे लोगों के साथ उसको शेयर करना है, बताना है कि मैंने इस कंपनी को ज्वाइन किया है, इस कंपनी का ये प्रोडक्ट्स है, इसको मैंने यूज किया और उसके ये ये benifits है। जब तक आप यूज नहीं करोगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि benifits क्या है। तो कुछ प्रोडक्ट्स को आपको यूज करना है जो कि आपके लिए यूजफुल हो, जो आपको ज़रूरी है वो प्रोडक्ट्स यूज कीजिए और उनको लोगों के बीच में सामने में रखिए, उनको बताइए कि ये इसका benifits है। एक तो ये वर्क हो गया। दूसरा नंबर ये हुआ कि आप के पास कॉन्टैक्ट लिस्ट है, उस कॉन्टैक्ट लिस्ट में कैटेगराइज कीजिए कि किन लोगों को मुझे क्या बताना है, किन लोगों को लीडर बनाना है, किन लोगों को यूजर बनाना है, क्योंकि लीडर और यूजर दो कैटेगरी का लिस्ट आपके पास होना ज़रूरी है। मतलब यहाँ पर सबसे पहले आपको लिस्ट बनाना ज़रूरी है कि आपको इस कंपनी में जो चेन सिस्टम है लेफ्ट राइट में किसको किसको ऐड करना है। जब आपने दोस्तों लिस्ट बना लिया, कैटेगराइज कर दिया कि कौन यूजर बनेगा कौन लीडर बनेगा, तो आप उस आधार पर काम कीजिए और लोगों को उसमें ऐड करना चालू कीजिए। सपोज that आपने सबसे पहले तो आपका जो एक्टिव आईडी हो गया, चूँकि आपने प्रोडक्ट को यूज किया तो कंपनी में जब आप प्रोडक्ट यूज करते हो तो परचेज करते हो, परचेज करते समय हर प्रोडक्ट का यहाँ पर MRP, DP और SP होता है। तो MRP जो होता है वो मार्केट प्राइस के लिए होता है जिस पे कि आप सेल कर सकते हो, मतलब कि मैक्सिमम रिटेल प्राइस उसको कहते हैं हम लोग। उसके बाद DP जो होता है डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस होता है, जिस रेट में आप कंपनी के जब डिस्ट्रीब्यूटर बनते हो तो आपको उस रेट में कंपनी के द्वारा मिलता है। उसके बाद जब कंपनी से आप कोई भी प्रोडक्ट बाय करते हो तो उस समय कंपनी क्या है कि आपको एक सेल पॉइंट देती है कि आपको प्रोडक्ट जब आप परचेज कर दिए हो, जो रिटेल प्रॉफिट आपको डायरेक्ट मिला है MRP टू DP, उसके बाद भी एक प्रॉफिट मिलता है, उसको सेल पॉइंट कहते हैं। और ये सेल पॉइंट ही एक्चुअली आपको कंपनी के द्वारा दिए गए टारगेट्स और कंपनी के द्वारा दिए गए लेवल्स को अचीव करने के बहुत ही काम में आने वाले हैं। तो मैं इसको आगे और कंटिन्यू करूंगा। तो यहाँ पर जैसे ही आपने परचेज किया तो company A W P L company में कुछ टारगेट्स हैं, जैसे 27 सेल पॉइंट है, बावन सेल पॉइंट है और 100 सेल पॉइंट है। इन सेल पॉइंट के जरिए आप अपनी आईडी को एक्टिवेट कर सकते हो। सपोज डेट आपने 100 सेल पॉइंट से अपनी आईडी को एक्टिवेट कर लिया। अब आपका काम क्या होता है कि दो लोगों को आपको ऐड करना है, एक लेफ्ट में एक राइट में। उन लोगों को भी प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दीजिए। प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देने के बाद उन लोग को भी बताइए कि आपको प्रोडक्ट को कैसे यूज करना है, कैसे मैंने काम किया, इस तरह की जानकारी उन दोनों लोग को दीजिए। जब वो लोग भी 100 और 100 सेल पॉइंट के प्रोडक्ट्स परचेज करते हैं और उसको यूज करते हैं तो उनके जो मैचिंग है वो आपको प्रॉफिट मिलता है। यहाँ पर इसको कहते हैं मैचिंग इनकम। इसके अलावा कंपनी ने एक टारगेट और एक गोल दिया हुआ है हर लेवल के लिए कि आपके बोनस में दो और इंसेंटिव में एक, दो अनुपात एक का जब रेशियो रहेगा, तो इस हिसाब से हर एक इसका जो लेवल है उसको प्रमोट होते रहेंगे और वहाँ से आपका प्रमोशनल जो इनकम है वो मिलना चालू हो जाएगा। तो ये जो प्रमोशनल इनकम है कंपनी के द्वारा फर्स्ट जो लेवल है bronze level है। Bronze level में क्या है कि दो आपको बोनस में लोग को ऐड करना है सौ सौ सेल पॉइंट से और एक इंसेंटिव में सौ सेल पॉइंट से, तब जाके आपको मैचिंग का वन थाउजेंड और इसका जो bronze का प्रमोशन है उसका पंद्रह सौ रुपये आपको टोटल ढाई हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आ जाते हैं टी डी एस काट कर। तो दोस्तों ये तो हो गया bronze level के लिए, लेकिन मुझे क्या बताना था आपको zero to bronze, zero to bronze बताना था। उस बीच में आपको एक्चुअली करना क्या है, तो मैंने जैसे कि बताया कि आपको जैसी कंपनी में जुड़ते हो तो उस कंपनी के क्या-क्या प्रोडक्ट्स हैं उसके बारे में जानकारी लीजिए और जो प्रोडक्ट्स आपको यूजफुल लगते हैं उस प्रोडक्ट्स को लीजिए और उसको अपने पे यूज कीजिए, अपने लोगों के बीच में उसको यूज कराइए और उसके जो फीडबैक हो उसको लीजिए, तब जाके कंपनी में काम करना चालू कीजिए। इसके अलावा आप अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट से लिस्ट बनाइए और इस लिस्ट को कैटेगराइज कीजिए कि इस लिस्ट में कौन यूजर हो सकते हैं और कौन किनको हम जोड़कर लीडर बना सकते हैं। तो इस तरह का काम आपको लिस्ट बनाने वाला काम करना है। इसके अलावा जो एक और मेन इंपॉर्टेंट काम है, किसी भी कंपनी में जुड़ने से पहले और जुड़ने के बाद कंपनी का प्रोफाइल, कंपनी कौन-कौन से प्रोडक्ट्स बनाती है, प्रोडक्ट्स की क्या Price details हैं, इसके अलावा प्रोडक्ट्स के क्या-क्या benifits हैं, इसके बारे में जानकारी आपको समय-समय पर लेना होगा। इसके अलावा आपके कंपनी के लीडर्स के द्वारा जो समय-समय पर ट्रेनिंग कराए जाते हैं, materials, training kit, materials provide कराए जाते हैं, उसको आपको लेना है और उस ट्रेनिंग में भाग लेना है। कभी-कभी कंपनी क्या करती है कि सेमिनार वगैरह भी कराती है, उसको अटेंड करना है और वहाँ पे उनकी बातों को सुनना है कि वो कैसे आगे आपको वर्क करना है। ये सारी चीज़ समय-समय पर आपको लेना है। इससे क्या हुआ कि आपके अंदर का जो कम्युनिकेशन स्किल है और आपके अंदर का जो सॉफ्ट स्किल है वो डेवलप होगा। और डेवलप होने के बाद होता क्या है दोस्तों कि हम कोई प्रोडक्ट लेते हैं, उसका benifits भी जानते हैं, हमको फ़ायदा भी किया, लेकिन हमको उस बात को दूसरों तक शेयर करना नहीं आता है, क्योंकि हमारे अंदर कम्युनिकेशन स्किल या जो सॉफ्ट स्किल है, किसी भी चीज़ को कैसे एक्सप्लेन करना है, इसकी जानकारी ही नहीं है हमको। तो ये सारी चीज़ जो समय समय पर मीटिंग, सेमिनार या ट्रेनिंग कराई जा रही है, उसके ज़रिए आपको अंदर से ये सारे सॉफ्ट स्किल जो है, सॉफ्ट कॉर्नर जो है, वो आपके अंदर आ जाते हैं। तो ये समय समय पर लेना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो और आप I hope आप समझ गए होंगे कि कंपनी में Awpl कम्पनी में जब आप जुड़ते हो तो जुड़ने के बाद आपको करना क्या है, क्योंकि मैं एक बार फिर से बता दूंगा, जुड़ने के बाद सबसे पहला आपका काम है कि जो प्रोडक्ट्स आपके लिए यूजफुल है उस प्रोडक्ट्स को लीजिए और लेने के बाद उसको इस्तेमाल कीजिए। इस्तेमाल करने के बाद जब benifits उसको आपको रिजल्ट मिलता है तब कंपनी में काम करना स्टार्ट कीजिए, अन्यथा वहीं से क्विट कर जाइए। जब आपको रिजल्ट मिल गया और रिजल्ट मिलने के बाद लोगों के बीच में शेयर करना सीखिए, कैसे शेयर करना है। कंपनी के द्वारा समय समय पर जो भी मीटिंग, सेमिनार या ट्रेनिंग कराए जाते हैं उसमें पार्टिसिपेट होइए और इसके अलावा आप अपने कॉन्टैक्ट के द्वारा लिस्ट को बनाइए। लिस्ट जिस दिन आपने लिस्ट बनाना सीख गए, कैटेगराइज करना सीख गए, उस दिन आप कंपनी के हर लेवल को अचीव करना सीख जाइए। यहाँ पर मैं एक और बात क्लियर कर देना चाहूँगा कि जब आप Awpl कम्पनी में जुड़ गए हो, Fresher से bronze तक का सफ़र आपने तय कर दिया और आप bronze level पे आ चुके हो, तो मैं बता देता हूँ आपको, जिस दिन आप Fresher से bronze बन जाते हो, उस दिन जिस दिन आपने bronze level अचीव कर लिया, समझ लीजिए कंपनी के आप अठारहवें लेवल तक भी अचीव कर सकते हैं, क्योंकि bronze बनना जो है काफ़ी मुश्किल है। क्योंकि वहाँ आप क्या कर रहे हैं कि कंपनी के प्रोडक्ट्स पे विश्वास करना सीख रहे हैं और लोगों के बीच में विश्वास पैदा करना सीख रहे हैं। जिस दिन ये चीज़ आप सीख गए और bronze level अचीव कर लिए, समझ लीजिए कि आप कंपनी के हर टारगेट्स और हर गोल्स को अचीव कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरे द्वारा दी गई जानकारी Awpl कम्पनी में जुड़ने के बाद आपको क्या करना है ये समझ में आई होगी। और मैं इसी तरह के वीडियो बनाऊंगा और नेक्स्ट जो है आपको bronze टू सिल्वर और सिल्वर टू गोल्ड और गोल्ड टू प्लेटिनम, इस तरह करके कंटिन्यू 18 लेवल तक के वीडियोस बना के मैं बताऊंगा कि कैसे आपको टारगेट को अचीव करने हैं और कैसे आपको गोल सेट करने हैं। नेक्स्ट जो हमारा वीडियो रहेगा bronze टू सिल्वर, कैसे आपको टारगेट अचीव करना है, आपको बोनस में कितने लोग को ऐड करना है और इंसेंटिव में कितने लोग को ऐड करना है और कैसे वर्क करना है, कैसे कराना है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। तो मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।